नमस्कार, कैसे हैं आप लोग। आज की मेरी जो वीडियो है उसका जो टाइटल है वो है कि नॉर्थ की दिशा में सिर रखकर क्यों नहीं सोना चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट बताऊंगा कि उसकी वजह क्या है, और इस वीडियो को पूर्णतया एक तरीके से साइंटिफिक रखा गया है कि कोई भी बात ऐसी ना हो कि भाई अपने आप से कही गई हो या अपने लॉजिक के द्वारा। तो यहाँ जो है वो रिसर्च बेस जो भी एक्टिविटीज़ हैं, जो रिसर्च पेपर पब्लिश हुए हैं, उन्हीं को बेस बना करके ये वीडियो का कंटेंट रखा गया है। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हम लोगों की कल्चर के अंदर, इंडिया के अंदर, भारत देश के अंदर एक जो किंवदंतियाँ हैं, और उन किंवदंतियों का मतलब ये है कि वो हम लोगों के सामाजिक परिवेश में तो रहती हैं, लेकिन उनका कोई प्रूफ नहीं होता है, कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं होता है। तो ऐसे ही एक ये सेंटेंस है कि हम लोगों को उत्तर दिशा की तरफ को सिर करके नहीं सोना चाहिए। तो इसका एक सटीक जवाब क्या हो और साइंटिफिकली मतलब वैज्ञानिक तरीके से क्या अभी खोज हुई है और उन खोजों का इनके साथ में कैसे संबंध स्थापित करके ये बताया जाए कि ये जो हम लोग स्टडी कर रहे हैं या ये जो बात बोलते हैं उसका संदर्भ ये है। तो यहाँ मेरा पर्पस केवल इसी बात से है और इसी बात को लेकर के ये सारा स्टडी को मैं आपके साथ में रखूँगा और करूँगा। वीडियो थोड़ा बड़ा रहेगा क्योंकि मुझको हर बात को एक्सप्लेन करना है और उस से उस एंगल से जब मैं बात करूँगा तो ऑब्वियस है कि उसका टाइम बहुत ज़्यादा रहेगा। तो इसको आप कोई आ, ऐसी इन्फॉर्मेशन ना लेकर के समझें कि भाई एक छोटी सी वीडियो और उसके अंदर आपको ये बता दिया जाए कि इसलिए नहीं सोना चाहिए। मैं उस क्वेश्चन का जो आंसर है कि भाई मैं भी खुद ये कह रहा हूँ लास्ट में जा कर के कि हम लोगों को नॉर्थ की साइड में सिर रख कर के नहीं सोना है, तो उसकी वजह क्या है। तो उसकी वजह जानने के लिए ये सब जो वीडियो है इसके अंदर का जो पार्ट है वो मैंने यूज किया है, तो उसको आपको भी पता लगे जिससे आप समझ जाएं कि इसकी वजह ये है और उसको ऐसे ही ना रखें। तो यहाँ सबसे पहले मैं मैग्नेटिक फील्ड की बात करूँगा और मैग्नेटिक फील्ड अर्थ के अंदर है ये तो सभी को पता है, लेकिन दिमाग के अंदर भी है, ब्रेन के अंदर भी है, ये कुछ लोगों को पता है, बहुत कम लोगों को पता है। और फिर इन दोनों जो थ्योरीज हैं इनके साथ में कैसे फिजिक्स को यूज किया जा सकता है और फिर क्या परसेप्शन बनेगा, किस तरीके से वो विचार आएगा, तो इन तीन कॉलम में मैंने उस बात को रखा हुआ है। तो अर्थ में जो मैग्नेटिक फील्ड है या जो वो प्रोड्यूस करती है, जो हम लोगों को दिखाई पड़ता है, मिलता है, वो 20 माइक्रो टेस्ला से लेकर के 60 माइक्रो टेस्ला तक होता है। ये रेंज है एक्चुअली जो मैग्नेटिक फील्ड की है on the surface of the earth, जो उसका एनवायरनमेंट है अर्थ का, तो अप टू फ्यू किलोमीटर्स। क्योंकि एयरप्लेन के अंदर भी मैंने ऑब्जर्व किया था कि वो 50 माइक्रो टेस्ला है जब वो अबाउट टू दी क्लाउड्स रहता है, हॉरिजॉन्टल स्पीड जब उसकी आ जाती है उस टाइम पे वो 50 माइक्रो टेस्ला था जो मैंने ऑब्जर्व किया। और एज सच अगर मैं बताऊं तो ये 40 टू 50 माइक्रो टेस्ला ही रहता है मैक्सिमम टाइम सभी जगहों पर। लेकिन अगर कहीं ये 20 से कम है या 60 से ज़्यादा है तो उसको फिर जो है थोड़ा सा सीरियस आप एंगल की साइड में देखा जाएगा। तो कुछ जो आ, हम लोग अगर इसको सीधा सिंपल वे में कहें तो पृथ्वी की तरफ से हमको वो कृपा नहीं प्राप्त हो रही है, मतलब वो 20 से अगर नीचे है तो इसको सिंपली ऐसा भी इस लैंग्वेज में भी मैं बोल सकता हूँ, तो फिर वहाँ कुछ कमी रह जाएगी। अब दूसरा बिंदु जो है वो ह्यूमन ब्रेन है कि जो प्राणी है उनके अंदर दिमाग है और उस दिमाग के अंदर क्या मैग्नेट है, क्या चुंबक है। तो कुछ रिसर्च जो है उन्होंने इसको स्टडी किया और वेरी रिसेंटली एक जो है अच्छे जर्नल्स में आर्टिकल पब्लिश हुए हैं, उन्हीं को मैंने यहाँ पर अगली कुछ स्लाइड्स हैं उसमें रखा हुआ है। और वो ये बोलते हैं कि हाँ जो मैग्नेट है वो ब्रेन के अंदर है। और दूसरी एक चीज़ भी बताई उन्होंने कि ये जो मैग्नेट है ये इसकी जो प्रोबेबिलिटी है कि सबसे ज़्यादा ये कहाँ मिलेगा, उन्होंने कहा कि ये सेरेबलम एक पार्ट है एक्चुअली मैग्ने उसका ब्रेन का, ये सेरेबलम और जो ब्रेन स्टेम दूसरा नाम है, वहाँ पर ये सबसे ज़्यादा इसकी जो है मात्रा मिली है। और सेरेबलम आपको मैं बता दूं एक ऐसा पॉइंट है सेरेबलम से रिलेटेड कि उससे जुड़ी बहुत सारी जो बातें हैं वो हम लोगों के समाज में भी हैं। और जैसे कि बोलते हैं कि भाई आदमी अपने जो माइंड का है वो केवल टेन परसेंट हिस्सा ही यूज करता है। और दूसरा ये बोलते हैं कि किंवदंती हम लोगों की कल्चर में, इंडिया की कल्चर के अंदर कि गुद्दी के ऊपर थप्पड़ लगेगा तो अकल आ जाएगी। तो ये जो सेरेबलम है एक्चुअली ये गुद्दी जहाँ हम लोगों की है उस जगह पर है। तो ये बात मैं कहीं और दूसरी वीडियो में आपको बता दूंगा, लेकिन अभी अगर ये सब चीज़ यहाँ मिक्स कर दूंगा तो बड़ा अटपटा होगा। और जो आपको मैं ये वीडियो का जो अंश और जो उसका सार बताऊंगा तो उसके लिए फिर आप लेट हो जाएंगे। तो बात यह है कि ये जो सेरेबलम है, जो माइंड का एक हिस्सा है, ब्रेन का एक हिस्सा है, उसका पूरे ब्रेन का ये टेन परसेंट है ओनली।
उसका दसवां हिस्सा है। और जो हम लोगों के ब्रेन के अंदर जो माइंड की फंक्शनिंग करते हैं, आपको कोई चीज़ चुभी है, कोई दर्द हुआ है, कोई दुख हुआ है, कोई कहीं बीमारी है, कोई फोड़ा फुंसी उसका दर्द है, या कहीं कोई डिसीज आ गई इनसाइड किसी बॉडी के किसी भी पार्ट के अंदर, तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है आपको जो पता लगती है वो न्यूरॉन्स के थ्रू पता लगती है। अब आप सरप्राइज करेंगे कि जो न्यूरॉन्स का जो कंसंट्रेशन है इस सेरेबलम के पास में 80% है और 20% जो है वो दूसरे हिस्से में है। तो कहने का ये मतलब हुआ कि सबसे ज़्यादा जो न्यूरॉन्स हैं वो यहाँ 80% जो है, 80% से भी ज़्यादा है एक्चुअली, वो सेरेबलम जो एक पार्ट है इसका ब्रेन का उसके अंदर है। और ये जो कनेक्टेड है एक पाइनियल जो ग्लैंड होती है आ, उसके साथ भी कनेक्ट है। तो ऐसा ये कुछ हम लोग यहाँ पे स्टडी करेंगे अगली कुछ वीडियो में, जो आप इंजॉय करेंगे डेफिनेटली। मैं सोचता हूँ अगर आप नॉलेज की तरफ को देख रहे हैं या उसके आंसर की तरफ देखेंगे तो आपको वो चीज़ समझ नहीं होगी, और उनको जब आप समझेंगे तो ऑब्वियस है कि आप इंजॉय करेंगे। और यहाँ मैं ये मान के चलता हूँ कि जब हम लोग सोते हैं तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड माइंड के अंदर, ब्रेन के अंदर है, वो उसकी दिशा जो है ना लंबवत हो जाती है, परपेंडिकुलर हो जाती है किसके, जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है। क्योंकि लेफ्ट साइड में जो पिक्चर आप देख रहे हो ना, तो अर्थ भी एक मैग्नेट के जैसे बिहेव करती है, व्यवहार करती है, उसमें भी एक नॉर्थ और एक साउथ पोल होता है। तो जो चुंबक किरणें हैं, जो चुंबकीय धाराएं हैं, वो नॉर्थ दिशा से चल करके वो उत्तर दिशा से चल करके वो दक्षिण दिशा में पहुंचती हैं। तो ये उत्तर से चलती हैं और दक्षिण पर जाकर ये ख़त्म होती हैं। तो ऐसी ये आ, जो ब्रेन की बात करेंगे तो वो सारे पॉइंट इसके अंदर हम लोग कंसिडर करेंगे, मतलब इंक्लूड करेंगे। और तीसरा पॉइंट ये, क्योंकि बिना फिजिक्स के हम लोग, बिना लॉजिक के कोई चीज़ हम लोग नहीं कर सकते, तो फिर कुछ जब हम फिजिक्स अप्लाई करते हैं कहीं तो उसके फिर क्या रिजल्ट आते हैं, तो उन रिजल्ट को हम कैसे इंटरप्रेट करते हैं, तो वो सेक्शन रहेगा फिजिक्स एंड परसेप्शन का। तो यहाँ क्या है कि कुछ मैग्नेटिक मोमेंट की हम लोग बात करेंगे, वो मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है और कैसे उसको पृथ्वी का जो चुंबकीय बल है वो उसको घुमा दे घुमाता है, और जब वो उसको घुमाता है तो किस तरीके से जो नेचुरल जो चीज़ है जब वो घूम जाएगी, वो डिस्टर्ब हो जाएगी थोड़ा सा, तो वो जो न्यूरॉन है वो एक्चुअली उसका सिग्नल नहीं आ, समझ पाते या सिग्नल गलत दे देते हैं। तो ये दोनों ही चीज़ इसके अंदर है जिसको हम लोगों ने मैंने एज्यूम किया है इस स्टडी के अंदर। एंड आई होप कि थोड़ा सा अब डीप साइड को हो रहे हैं, तो डीप साइड को जब चलेंगे तो ऑब्वियस है कि आपके कंसंट्रेशन, आपकी फोकस की ज़रूरत पड़ेगी। तो उसको थोड़ा सा मैं और इजी कर देता हूँ और मैं ये जितने भी कंसेप्ट हैं और जितने भी कंपोनेंट्स इस स्टडी के अंदर यूज किए हैं उनको एक एक करके आपको बता देता हूँ कि मैंने ये कंसेप्ट इस तरीके से यहाँ से लिए हैं और इस तरीके से प्रयोग किया है, यूज किया है। सबसे पहले एक जो आप पिक्चर देख रहे हैं ये pineal ग्लैंड की आप देख रहे हैं टॉप व्यू से, मतलब जो हम लोगों की खोपड़ी है ना, उस खोपड़ी के जब आप ऊपर से देखते हैं तो ये जो है यहाँ पर ये आपकी पाइनियल जो ग्लैंड है वो ये है, ठीक है। तो ये एक रिसर्च आर्टिकल है, तो उस रिसर्च आर्टिकल में pineal gland एक्चुअली किसी पेशेंट की स्टडी की थी कि उसका साइज़ कैसे घटता है या बढ़ता है, तो वहाँ से ये चित्र लिया गया है। तो ये सिर के ऊपरली हिस्से में है, राइट, वहाँ से ये इसको pineal gland को दिखाया गया है। और ये इसके अंदर जो मैटर है एक्चुअली वो इसके साथ जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है उसके साथ इंटरेक्ट करता है। तो ये किस तरीके से होगा pineal gland के अंदर या जहाँ कहीं भी मैग्नेटिक मटेरियल की उपस्थिति दर्ज की है रिसर्च आर्टिकल्स के अंदर, उसमें एक सिंगल डोमेन की बात की है। सिंगल डोमेन मतलब एक छोटा सा आप क्षेत्र समझ सकते हैं जिसमें कि कुछ मैग्नेटिक मटेरियल है और उनके अंदर जो छोटे छोटे मैग्नेट हैं वो किस तरीके से हैं और उनकी दिशा क्या होगी, तो ये एक ये तीर के द्वारा दिखाया गया है, एरो के द्वारा दिखाया गया है। और एरो का जो हेड है वो north direction को इंडिकेट करता है और टेल जो है उनकी वो साउथ को इंडिकेट करती है। तो इस तरह से ये एज्यूम किया गया है। फिर यहाँ हम लोग एक तीसरी पिक्चर है, जिस तीसरी पिक्चर में मैं अभी आपको बात कर रहा था सेरेबलम की, ब्रेन स्टेम की और pineal gland की। ये पिक्चर मैं आपको बड़ी करके भी दिखाऊंगा अगली स्लाइड में। इसमें तो मेरा पर्पज केवल इतना है कि मैं आपको समझा दूं कि मैंने क्या-क्या कंसेप्ट को यूज किया है और इन कंसेप्ट को किस तरीके से मैं अपनी स्टडी में यूज करूंगा। फोर्थ नंबर की जो पिक्चर है उसमें जब आप मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट को आ, देखते हो या उसको एक्सप्लेन करना होगा फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मैं उस एंगल पर अब जा रहा हूँ कि भाई फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अब इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे। तो सपोज किया मेरे पास में कोई छोटी सी बार मैग्नेट है, ऐसे ये लंबाई के आकार में, तो इसमें एक साइड में जो रहता है वो नॉर्थ पोल होता है, उत्तरी ध्रुव होता है, और दूसरी साइड में साउथ पोल होता है, दक्षिण ध्रुव होता है। जब इसको किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो ये नॉर्थ पोल है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड का और ये साउथ पोल है। इसके बीच में जब रखते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो नॉर्थ से साउथ की साइड को चलती है।
तो जिस तरह से अभी ये रखा हुआ है छोटा सा बार मैग्नेट, ये थीटा एंगल बनाता है, इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन है इधर से जो चली, और ये थीटा अभी 90 डिग्री पे है। तो होता क्या है कि ये जो आपका छोटा सा बार मैग्नेट है ना, ये घूमना स्टार्ट करता है अपने एक्सिस पे। क्यों? क्योंकि ये जो north है इस साइड में और इस तरफ साउथ पोल है, तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा, और ये जो साउथ पोल इधर है इस north को अट्रैक्ट करेगा, तो ऐसे ये इस, इसका ओरिएंटेशन चेंज हो जाएगा। और इस प्रकार से क्या होगा कि ये जो बार मैग्नेट है, ये बार मैग्नेट जैसे कि फील्ड की डायरेक्शन है उस तरीके से ये सिचुएटेड हो जाएगा अलोंग दिस डायरेक्शन. तो एक ही छोटा सा फिजिक्स का कंसेप्ट है। आई होप कि आप अगर फिजिक्स के नहीं हैं तो इतनी जल्दी तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन समझ में आ जाएगा कि अगर आप इसको धीरे-धीरे जब आप देखते रहेंगे और, अ, समझने की ट्राई करेंगे कि ये पॉइंट है, राइट। तो दूसरा पॉइंट जैसे कि मैं अभी यहाँ दिखा रहा था आपको, अब ये यहाँ पर, अ, अर्थ है, अर्थ का जो मैग्नेटिक, अ, फील्ड है उसकी डायरेक्शन क्या है। नेक्स्ट जो पिक्चर है यहाँ, इस पिक्चर में जो है वो, अ, किस तरीके से हम सोते हैं, चाहे आप ये, आ, लेट कर उल्टा सोएँ या सीधा सोएँ, इट डज नॉट मैटर. भाई ये मैं अभी जो है ये चीज़ मतलब नहीं रखती है कि आप सोते कैसे हैं, मतलब केवल एक चीज़ रखती है कि भाई आपका जो सर है वो किस तरफ को है, राइट। और जब आप यहाँ सर देख रहे हैं आप अपना, तो वो उत्तर दिशा की तरफ है और इसका जो टॉप है वो उत्तर दिशा को एक्सपोज हो रहा है, राइट। तो यहाँ तकिए के ऊपर जो सिर है उसका जो टॉप है, क्योंकि इस साइड तो ये फेस है और ये टॉप है, और मैंने आपको ये जो पहला चित्र दिखाया था ये टॉप व्यू दिखाया था, मतलब ऊपर से कैसे दिखाई पड़ेगा, मतलब तो ऊपर से अगर देखते हैं तो ये तो ये माथा हमारा जिसको फोरहेड बोलते हैं ये वो हुआ, और ये पीछे जो बैक साइड हुआ ऑफ दी ये स्कल का वो ये हुआ, जहाँ भी मैं बोल रहा था कि गुद्दी, ये इसके नीचे गर्दन का हिस्सा। तो इस तरीके से ये, अ, पोस्चर है। तो आप चाहे जिस पोस्चर में भी रहे ये बहुत ज़्यादा मतलब नहीं रखेगा, केवल इतना मतलब रखेगा कि आपकी, अ, जो दिशा है वो क्या है। और एक लास्ट में ये जो फोटो, अ, अभी आप देख रहे हैं तो इसमें जहाँ एरो दिखाया है तो ये एरो जो है इंडिकेट करता है पाइनल जो ग्लैंड है। और ये pineal gland जो आप देख रहे हैं अभी ये चपटी यहाँ पे शो हो रही है, और इसका जो है जब ऊपर से देखते हैं तो बिल्कुल फ्लैट सरफेस के जैसे दिखाई पड़ती है। तो इसके बारे में भी हम लोगों की, अ, और दूसरे जो संस्कृति हैं, दूसरी जो कल्चर हैं, उसमें भी इसके बारे में काफ़ी बातचीत रही है और हुई है। तो वो सब हम लोग इस, अभी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे और बात करेंगे। तो रिसर्च क्या कहती है इसके बारे में, Research on magneto reception in human is very limited. ये रिसर्च ये बोलती है कि आदमी जो है ना वो जो अर्थ का, पृथ्वी का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको सेंस नहीं कर पाता, जैसे कि चिड़िया और या दूसरे पशु पक्षी जो हैं या वो अनुभव करते हैं, तो आदमी नहीं करता है। आदमी जो अनुभव करता है वो केवल जैसे कि बहुत पावर सप्लाई की ज़्यादा जो पावर की लाइनें हैं उनके द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है और उनकी वजह से जो बीमारी या कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम्स आती हैं वो सब चीज़ का है। तो रिसर्च ऐसा बोलती है, लेकिन कुछ रिसर्च अभी ये शो करती है और मैं आपको रिसर्च आर्टिकल भी दिखाऊंगा, ये इनसे रेफरेंसेज हैं जो इनको अभी बात कर रहे थे कि भाई जो रिसर्च है उसमें अभी ये आर्टिकल जो पब्लिश हुआ था साइंटिफिक रिपोर्ट्स एक जर्नल है उसमें पब्लिश हुआ था, और इन्होंने कहा कि आ, ऐसा ठीक नहीं है, ये माना ज़रूर गया है कि भाई आदमी जो है वो पृथ्वी के मैग्नेटिक फील्ड को सेंस नहीं करता, लेकिन इन्होंने एक्सपेरिमेंटली शो किया कि करता है। और वो सबसे नीचे की लाइन में अभी जैसे आप देखेंगे कि these result establish the existence of a human magnetic sense and suggest an underlying quantum mechanical magneto reception mechanism. तो इन्होंने कहा कि क्योंकि बहुत छोटी चीज़ है माइंड के अंदर, ये ब्रेन के अंदर जो हो रहा है और जो पृथ्वी का मैग्नेटिक फील्ड है ये भी बहुत छोटा है, माइक्रो टेस्ला की फॉर्म में है, तो इतना सेंस करना और उसको फील करना ये एक बड़ी चीज़ है। लेकिन अभी इस रिसर्च ने ये शो किया कि करता है। अब दूसरी रिसर्च जो है ये 2018 में पब्लिश हुई थी और ये भी साइंटिफिक रिपोर्ट्स जर्नल जो है उसमें पब्लिश हुई थी, और ये काफ़ी वेल रेपुटेड जर्नल्स हैं जहाँ पे रिसर्च पब्लिश होती है। और ये देख रहे हैं आप यहाँ पे लिखा भी है नेचर डॉट कॉम, तो इस पब्लिशर आके यहाँ जब आर्टिकल पब्लिश होते हैं तो वो बड़ी रेपुटेशन के हैं। अब ये माइंड के यहाँ कंटूर प्लॉट्स दिखाए हैं। एक्चुअली आप जैसे मैं अभी आपको समझा रहा हूँ और मान के चल रहा हूँ कि ये जो वीडियो है ये आ, उन लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा फिजिक्स नहीं पढ़ते या बहुत ज़्यादा रिसर्च के अंदर नहीं है, लेकिन उनको प्रूफ शो करना है कि भाई ये जो है इस तरीके का जो विचार है वो यहाँ पर रखा गया है। तो जो मैग्नेट है, जो चुंबक है, वो मस्तिष्क के अंदर है, तो वो किस जगह है वो ये रिसर्च आर्टिकल जो है वो बताता है कि distribution of magnetic remanence carries in the human brain. तो अब इन्होंने बताया कि भाई ऐसे तो मैग्नेटिक फील्ड सारी पूरी की पूरे उसके अंदर है, स्कल के अंदर, ब्रेन के अंदर है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा है वो उसका हिस्सा जो मिला है उनको वो सेरेबलम और ब्रेन स्टेम के पास मिला है। तो ये इस रिसर्च आर्टिकल से पता लगा। और इन्होंने बताया कि जो उसके अंदर ब्रेन के अंदर वो जो मैग्नेट है वो किस फॉर्म है, उसको क्या बोलते हैं, मैग्नेटाइट ग्रेन बोलते हैं। और ये जो मैग्नेटाइट ग्रेन है इनका जो साइज होता है वो एक नैनोमीटर से लेके 70 नैनोमीटर तक होता है। आप समझते हैं नैनोमीटर का साइज, वो एक नैनोमीटर में ten raise power minus nine जो है वो मीटर होंगे, और किसी किसी केस में ये 200 नैनोमीटर तक भी हो सकता है। इन्होंने कहा कि ये जितने भी हैं ग्रेन्स, इनका जो मैग्नेटिक डाइपोल है वो सिंगल डोमेन की फॉर्म में है और ये सुपर पैरामैग्नेटिक हैं। तो यहाँ ये सब बात निकल करके आई, और इसके साथ में कुछ आर्टिकल मैंने यहाँ पे इंक्लूड किए हैं जो एक निगेटिव साइड भी इंडिकेट करते हैं अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि ऐसा हमेशा नहीं है, क्योंकि कुछ हम सोलर सिस्टम के अंदर रहते हैं तो कभी-कभी अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो काफ़ी चेंज हो जाता है। जो रेंज अभी मैंने आपको बताई थी चालीस पैंतालीस या ट्वेंटी से सिक्सटी माइक्रो टेस्ला, वो कभी-कभी क्या है कि इससे बहुत ज़्यादा हो जाता है। और उस स्थिति या परिस्थिति में अगर काफ़ी टाइम से कुछ लोग जो है इस साइड में सिर रख करके या कुछ इस तरीके का आ, किसी के माइंड पे इम्पैक्ट पड़ता है तो उससे क्या रिजल्ट आते हैं, तो वो भी यहाँ पे बताया गया है कि अर्थ का जो जियोमैग्नेटिक है, जो फील्ड है, उसकी वजह से काफ़ी जो है सुसाइड्स हो जाती हैं। तो आप भी खुद सरप्राइज करेंगे कि ये 2012 की बात करके यहाँ से स्टार्ट करते हैं इस रिसर्च आर्टिकल में और बोलते हैं कि आठ लाख चार हज़ार से ज़्यादा जो सुसाइड्स हुई हैं इन 2012 वर्ल्ड वाइड, तो वो एक बहुत सीरियस इशू है एक्चुअली। और इस सीरियस इशू को देख करके जो साइंटिस्ट हैं, जो रिसर्चर्स हैं, वो एक्चुअली रिसर्च करते हैं और फिर सभी तरीके से देखते हैं कि, कि किस किस चीज़ का इम्पैक्ट रहा होगा। जैसे कोई जो सुसाइड अटेम्प्ट हुए हैं वो कोई कोई बीमारी तो नहीं थी, ऐसा डिसऑर्डर तो नहीं था, या अल्कोहल वगैरह तो नहीं ले रहे थे, या फिर कोई उनका रोज़गार का एम्प्लॉयमेंट स्टेटस तो नहीं था, फाइनेंशियल लॉस तो नहीं हुआ कुछ, या कोई क्रोनिक पेन या इस तरीके से कोई बीमारी तो नहीं, या फैमिली में कि इससे पहले किसी ने की हो, या एनवायरनमेंट का या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड का, सीजन का अफेक्ट, ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स इन्होंने स्टडी किए जिसके द्वारा इन्होंने ट्राई किया उस चीज़ को समझने का कि क्यों इतने लोग जो हैं वो सुसाइड करते हैं। तो इन्होंने एक ये भी ऑब्जर्व किया कि जो अर्थ का जियोमैग्नेटिक फील्ड है वो भी एक्चुअली रेस्पॉन्सिबल है। और ये ताइवान की स्टडी है जो इन्होंने उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2013 के बीच में जो फील्ड था उसकी जो स्ट्रेंथ थी उसको मेजर करके कितने लोगों ने जो है सुसाइड किया है उस तरीके से एक रिलेशनशिप को फाइंड आउट किया था और ये कंक्लूड किया। कंक्लूजन में आप देख सकते हैं तो ये कि भाई जो मैग्नेटिक स्टॉर्म एक्टिविटी है, जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म जो एक्टिविटी है वो सुसाइड रेट के साथ में एसोसिएट है। तो इस तरीके से एक ये रिसर्च आर्टिकल और इन रिसर्च आर्टिकल्स में एक ये हुआ था और इसके बाद ये दूसरा रिसर्च आर्टिकल था। तो ये सभी जियोमैग्नेटिक जो फील्ड है अर्थ का, उसके साथ में इन सभी चीज़ों को रिलेट करते हैं। तो यहाँ एक रिसर्च आर्टिकल जो अभी लास्ट का था, जिसमें ये अफ्रीकन स्टडीज़ का डाटा स्टडी किया गया था, उसी आर्टिकल के अंदर ये चीज़ बताई गई है कि जो पाइनियल जो ग्लैंड होती है हम लोगों के ब्रेन के अंदर, वो मैग्नेटो सेंसिटिव होती है। मतलब क्या कि उसके ऊपर जो है मैग्नेट का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। और हम सभी लोगों को पता है, जब हम स्पिरिचुअलिटी की बात करते हैं तो pineal gland को बोलते हैं कि इसको एक्टिव करना बहुत ज़रूरी है। इसको एक्टिव करने का मतलब ये है कि जो सेरेब्रम के अंदर हम लोगों के न्यूरॉन्स हैं वो एक्टिव हो जाएंगे और उसकी एक्टिविटी से हम लोगों के माइंड की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ठीक है, इतनी बात ये तो हुई रिसर्च के हिसाब से। अब फिलोसफिकल एंगल से जब देखते हैं तो रेने डेस्कार्ट्स जो है ना फ्रांस के, ये बहुत बड़े फिलोसफर हुए हैं। और उस टाइम पे जो फिलोसफर थे ये पंद्रहवा पंद्रहवीं, सोलहवीं, चौदहवीं शताब्दी के आसपास ये लोग जो फिलोसफर थे ये फिलोसफी के साथ साथ में देखते थे कि आ, कोई इंजीनियर है, कोई ये आपका मेडिकल एक्सपर्ट है, मेडिकल मतलब प्रैक्टिशनर है, तो उसने कुछ कोर्स किया हुआ है, तो वो खाली फिलोसफी की नहीं बात करते थे। इनकी जो फिलोसफी थी रेने डेस्कार्ट्स की, वो सोक्रेट्स से बिल्कुल अलग थी और डिफरेंट थी। तो साइंटिफिकली इन्होंने हर चीज़ को उसमें ऐड किया। तो इन्होंने बोला था कि जो pineal ग्लैंड है एक्चुअली वो ऐसा जगह है जहाँ पे हम लोगों की सोल बैठती है। हम लोगों की जो आत्मा है वो pineal ग्लैंड के आ, मतलब या तो अंदर रहती है या pineal ग्लैंड पे बैठती है। तो पूरे शरीर का जो जैसे सोचने का, जहाँ से हम लोगों का कनेक्शन है परमात्मा के साथ में, तो ऐसा इन्होंने बोला कि भाई पाइनियल जो ग्लैंड है वो that is the place, primary place है जहाँ पे सोल जो है वो सी बैठती है। अब इस इन सब बातों के अंदर जो फिजिक्स आएगी वो कैसे आएगी और उसको कैसे रखा जाएगा, तो अब ये सवाल है, थोड़ा सा आपको उसको समझना पड़ेगा। तो यहाँ जो आइडिया है वो आइडिया एक तो मैग्नेटाइट है हम लोगों के पास में grain inside the human brain, और ऑब्वियस है कि वो क्रिस्टल फॉर्म में है। एक सिंगल डोमेन की बात कही गई है, मैग्नेटाइट पार्टिकल्स, मैग्नेटाइट जो ग्रेन्स हैं उनकी बात हो चुकी है। फिर मैग्नेटाइजेशन की बात हो रही है, आप देख सकते हैं कि हाईलाइट किया हुआ है। तो ये सब जब बात हम लोग करेंगे तो ऑब्वियस है कि हम फिजिक्स की बात कर रहे हैं, और फिजिक्स की जब हम बात करेंगे तो मैग्नेटिक मटेरियल, उसमें डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, ये सब चीज़ें होती हैं और उनको हम सब लोग स्टडी करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है या आपका मोबाइल फ़ोन है तो वो कैसे किसी डाटा को जो है स्टोर करता है, तो वो मैग्नेटिक मटेरियल के थ्रू उसको डाटा को स्टोर करता है। तो वो जो मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं उनके अंदर मैग्नेटिक डाइपोल्स होते हैं। वो किस तरीके से, एक छोटी सी पिक्चर के थ्रू मैं आपको दिखा दूं कि जो आयरन, निकल, कोबाल्ट है, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के एग्जाम्पल हैं। और जब आ, किसी मटेरियल को किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखेंगे, आपको भी पता है कि जब किसी लोहे को किसी चुंबक के साथ में रख दिया जाए तो वो भी मैग्नेटाइज हो जाता है। दैट मीन्स कि वो भी चुंबक बन जाता है। तो कैसे चुंबक बनता है, कैसे वो किसी दूसरी चीज़ को अट्रैक्ट कर लेता है, फिर उसकी एक छोटी सी पिक्चर ये जो छोटे छोटे से बॉक्स आप देख रहे हैं इसमें है। और ए बी सी डी का मतलब ये है कि ये जो एन एस है ना, ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, कि इसकी वैल्यू हमने कम और ज़्यादा करनी है। तो जैसे जैसे हम लोग ज़्यादा वैल्यू करते जाते हैं तो अब ये जो एरो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, कोई इधर कोई उधर, ये धीरे धीरे जैसे बी पर पहुँचे वैल्यू और ज़्यादा की उस फील्ड की, तो ये इनकी एक डायरेक्शन होने लगती है जिस डायरेक्शन में फील्ड को अप्लाई किया गया है। और ज़्यादा किया तो यहाँ तक अब ये सारे ऑलमोस्ट एक ही डायरेक्शन में आ गए। अब इतना मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बढ़ा दी कि जो ये बीच में मटेरियल रखा था इसके अंदर जो ये एरो थे वो सारे के सारे एक ही दिशा में आ गए हैं। अब ये एरो एक्चुअली तो मैग्नेटिक डाइपोल्स हैं, मैग्नेटिक मोमेंट को भी इंडिकेट करते हैं, तो वो सारे फिजिक्स के पॉइंट हैं। अब इसके साथ साथ ये तो फिजिक्स की बात हुई, तो अब मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ मैं कुछ एजम्पशन से लेके चला हूँ, क्योंकि मैं ये रिसर्च नहीं है लेकिन रिसर्च बेस्ड स्टडी है। तो जब हम किसी स्टडी को करते हैं, कोई चीज़ को स्टडी करते हैं ना, तो उसके कुछ एजम्पशंस हम लोग लेके चलते हैं कि भाई ऐसा होगा या वैसे होगा। तो यहाँ जो एजम्पशंस है वो चार एजम्पशंस में लेकर के चला हूँ। तो वो एजम्पशंस क्या है कि when head is top, head जो टॉप है, सिर का जो ऊपरी हिस्सा है, अगर वो उत्तर दिशा की तरफ को होगा तो उत्तर दिशा से चलने वाली जो चुंबकीय किरणें हैं उसके ये परपेंडिकुलर होगा। इसके अंदर जो मैग्नेटिक डाइपोल्स है ना उसके भी परपेंडिकुलर होगा। तो उससे क्या होगा, और ये एक इंटरेक्शन होगा और उस इंटरेक्शन से ही हम लोगों को ये सारे रिजल्ट मिलते हैं। और यहाँ पे मैं एक बात और आपको बता दूं कि मैंने ये मान लिया है कि जो pineal ग्लैंड है एक्चुअली उसका जो सरफेस है वो सबसे ज़्यादा एक्सपोज होता है, वो क्यों इस तरीके से रखी हुई है, उसका सरफेस एरिया मैग्नेटिक फील्ड जो अर्थ का है उसकी तरफ को रखा हुआ है। वो एक मैं थोड़े एग्जांपल के साथ भी आपको दिखाऊंगा। और ये जो डाइपोल्स हैं इसके अंदर वो इंटरेक्ट करते हैं उस फील्ड के साथ में, जिससे कि आ, ये घूम जाते हैं, इनका ओरिएंटेशन चेंज हो जाता है, इनकी सिचुएशन जो है वो सिचुएशन मीन मतलब सिचुएशन का मतलब ये है कि पहले अगर वो एक डायरेक्शन में थे तो अब वो थोड़ा सा घूम गए, उनका जो नेचुरल जो चीज़ थी ना, जो जिस तरीके से वो थे उससे वो हट गए हैं। तो इस हटने से क्या होगा, एक कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो जाती है बिटवीन माइंड एंड बॉडी और बॉडी के किसी पार्ट के अंदर।
और उसी की वजह से कुछ लोग ऐसी बीमारियों को या इस तरीके से देखते हैं जो लाइलाज होती है, उनको लगता है कि कोई बीमारी है लेकिन कोई बीमारी नहीं है। तो ऐसे तो भाई फोटो चित्र लेकर के मैं समझा चुका हूँ कि ये इस तरीके से होगा। तो जैसे मैं अभी बैठा हूँ, मेरा फेस जो है वो ईस्ट डायरेक्शन, तो यहाँ जो मैं एग्जांपल आपको शो कर रहा हूँ वो एक इस तरीके से मेरे पास में, मैं इसको इस जो है pineal ग्लैंड मान के चलता हूँ और मैं मान के चलता हूँ कि ये मेरे सिर पे जो है ना इस तरीके से रखी है, इस तरीके से, ठीक है। तो जब मैं सोऊंगा तो ये इस तरीके से रहेगी, ठीक है। और जब ये इस तरीके से रहेगी तो ऑब्वियस है कि वो हिस्सा ज़्यादा उसके कांटेक्ट में आएगा ये, ठीक है। लेकिन जैसे मैं पढ़ रहा हूँ तो अभी मैं पढ़ता हूँ तो ये सामने का हिस्सा है, कम है, ठीक है, तो अभी इस तरीके से। लेकिन जब मैं सोता हूँ तो ये ऐसे हो जाता है। तो अब ये ही पॉइंट है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ इन अजम्पशंस में कि जो pineal ग्लैंड है वो ज़्यादा एक्सपोज होती है by the external magnetic field जो अर्थ का है। तो इस तरीके से ये पॉइंट, और यहाँ पे मैंने बताया कि भाई मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होती है, कैसे इंटरेक्ट करते हैं, कैसे वो इसको घुमाने की कोशिश करता है। तो ये जब घूमती है तो ये तो एक है, वहाँ पे तो ये आप समझ सकते हैं कि कितने सारे मैग्नेटाइट जो आ, आपके पार्टिकल्स थे ब्रेन के अंदर, तो एक जो पार्टिकल है उसकी जगह एक चुंबक है ये छोटी सी, तो ऐसे बहुत सारी होंगी। तो जैसे ये दिखाया हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ जब हम इसको किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के कांटेक्ट में रखते हैं तो जिसका अलाइनमेंट नहीं हुआ होगा तो वो चांस है कि उसका अलाइनमेंट इसके डायरेक्शन में हो जाए, तो जो नेचुरल उसकी सिचुएशन है वो चेंज हो जाएगी। तो अब मैं यहाँ चार पॉसिबिलिटी के साथ में आपके साथ बात करूँगा कि वो जो मैग्नेटिक फील्ड है जब वो परपेंडिकुलर है, और ये जो एरो देख रहे हैं ना, जो अभी मैंने आपको डब्बी दिखाई थी, वो डब्बा जो है equivalent to the pineal gland, और उस ग्लैंड के अंदर जो है ये एरो जो मैं पहली पिक्चर में आपको बोल गया था, मुझे नहीं पता अभी यहाँ तक आप सबको ये चीज़ याद है या नहीं याद है, लेकिन अगर आप यहाँ पे अभी इस पार्ट को देख रहे हैं और आपने पहला पार्ट छोड़ दिया होगा तो ये चीज़ ऑब्वियस है कि आपको समझ नहीं आएगी। लेकिन फिर भी मैं बता दूं कि इससे कुछ ही से एक मिनट पहले जब मैं आपको बता रहा था, एक डब्बा अपने सर के ऊपर रख के एक एग्जाम्पल दे करके कि जो pineal ग्लैंड है उसका एक्सपोजर इस तरीके से होगा, तो ये उनकी चार पॉसिबिलिटीज़ हैं, राइट। और उन्हीं पॉसिबिलिटीज़ के साथ में मैं यहाँ आपको ये अभी जो पॉइंट है वो शेयर कर रहा हूँ।
कि सिचुएशन ये भी हो सकती है, बी भी हो सकती है, सी भी हो सकती है, डी भी हो सकती है, राइट। और ये जो इस साइड में अर्थ है, इसका ये जो मैग्नेटिक फील्ड है, जैसे इन दो केसेस में क्या है, परपेंडिकुलर है, और इन दो केसेस में क्या है, वो पैरेलल है, जबकि तीर की दिशा जो है इसमें इधर है और इसमें इधर है, इसमें ऊपर की है, इसमें नीचे की है। तो ये मैटर नहीं करता है एक्चुअली, मैटर केवल एक चीज़ करता है कि फील्ड की लाइन इस जो एरो के साथ है वो कितना एंगल बना रही है। तो यहाँ 90 डिग्री बनाती है और यहाँ जीरो बनाती है। तो फिजिक्स के हिसाब से इसको फिर हम लोग चेक करते हैं कि जब 90 डिग्री बनाती है तो जो टॉर्क लगता है, जो मैग्नेटिक फील्ड, ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है, इसको अगर घुमाएगा तो इस टाइम सबसे ज़्यादा लगता है जब थीटा जो है वो 90 डिग्री है, जब इनके बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री का हो, राइट। तो अब ये मैटर नहीं करता कि ये तीर की दिशा ऊपर को है या नीचे की साइड को है। और जब ये पैरेलल है तब एंगल या तो जीरो है, जब इसी की दिशा में है, जब एंटी पैरेलल है तब ये 180 डिग्री है। तो उन दोनों केसेस में जो एंगल है वो जीरो रहेगा, दैट मीन्स कि जो कंट्रीब्यूशन है इसका साइन थीटा का वो जीरो होगा। तो जो कैलकुलेशन हम अभी आपको दिखा रहे थे वो एन की टॉर्क की, तो वो जीरो हो जाएगा, राइट। तो इसका मतलब कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। तो जब आप मुंह करके उत्तर दिशा में बैठते हैं तब कोई फोर्स नहीं लगेगा, या साउथ की तरफ को बैठते हैं तब कोई फोर्स नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप उत्तर दिशा की तरफ को सिर रख के सोएंगे, ठीक है, तब ये चीज होगा। तो ये सब चीज़ यहाँ पे बताई और ये बताया कि भाई अगर ऐसा हो जाए तो जो नेचुरल ओरिएंटेशन है वो चेंज होगा, जिससे कि न्यूरॉन की फंक्शनलिटी वो इम्पैक्ट होगी और इसके कारण से जो है आपके शरीर के अंदर कोई बीमारी आ सकती है जो कि लाइलाज हो जाए। तो यहाँ ब्रेन के किस हिस्से में जो है वो सबसे ज़्यादा मैग्नेट मिलता है, तो दो हिस्से हम लोगों ने पहले बताए, एक सेरेबलम और ब्रेन स्टेम। और यहाँ पे मैं फिर आपको दोबारा बता दूं कि सेरेबलम जो है ना पूरे ब्रेन का केवल दसवां हिस्सा है और उस दसवें हिस्से में 80% से ज़्यादा न्यूरॉन्स हैं जिनको कि हमको ज़रूरत पड़ती है। जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ कि भाई अगर आपको कभी कोई चींटी काटती है या आपकी स्किन पे कभी कोई प्रॉब्लम होती है या आपके इनसाइड ऑर्गन में कभी दर्द हुआ है, उसको कौन बता रहा है? उसको ये न्यूरॉन्स बताते हैं एक्चुअली। तो ये ट्रेवल करते हैं, सिग्नल करते हैं, सिग्नल इन, आ, इनका ये सिग्नल रिलीज करते हैं जो ट्रैवल करता है माइंड तक, ठीक है। तो उस तरीके से ये चीज़ है। और यहाँ वो पार्ट है, अब देखिए ये सेरेबलम है, ये जो सेरेबलम है ये इस पूरे ब्रेन का छोटा सा हिस्सा है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है न्यूरॉन का है वो इस जगह है। और इसके पास में ये ब्रेन स्टेम है, पॉन्स और मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये सब मिलकर के इसको हम बोलते हैं ब्रेन स्टेम। और यहाँ पे ये है pineal gland.
और अब ये टॉप व्यू से आप ये देख सकते हैं कि pineal ग्लैंड को ऐसे इस फॉर्म में दिखाया गया है। तो ये सब चीज़ हुई कि भाई सबसे ज़्यादा कहाँ मिलता है ये मैग्नेटाइट जो मटेरियल है इनसाइड द ब्रेन, या आप कहें कि भाई और कि मैग्नेटाइज कहाँ हुआ है, ब्रेन का कौन सा सेक्शन सबसे ज़्यादा हुआ है, तो वो सब बात यहाँ पर थी। अब इस स्लाइड के अंदर मैं जो बता रहा हूँ आपको वो न्यूरॉन्स का कंपैरिजन है। और न्यूरॉन्स का जो कंपैरिजन है ये कुछ टू कैटेगरी में इनको स्पीसीज को डिवाइड किया है, रोडेंट्स और प्राइमेट्स। रोडेंट्स जो होते हैं वो लाइक गिलहरी, चूहा और ये सब चीज़ ऐसे जो गुएना पिग्स वगैरह हैं। और जो ये प्राइमेट्स होते हैं वो ह्यूमन हो गया या इनकी नस्ल के जो भी हैं, मंकी हो गए हैं, एप्स हो गए हैं, उनका तो उनके माइंड को, ब्रेन को जो है कंपेयर किया गया। और उस कंपैरिजन में ये आप यहाँ एक टेबल देख सकते हैं कि जो ह्यूमन ब्रेन है वो अप्रोक्सीमेटली डेढ़ किलो के आसपास में रहता है, 1500 ग्राम के आसपास में। और जो टोटल नंबर ऑफ न्यूरॉन्स हैं वो छियासी, एट्टी सिक्स बिलियंस हैं। लेकिन अभी रिसेंट कुछ पेपर में देख रहा था तो उन रिसर्च पेपर्स में ये था कि अभी ये 86 की बजाय ये उससे भी ज़्यादा है, 100 या 120 बिलियंस हैं। तो इस तरीके से ये अलग-अलग कंपैरिजन में आप देख सकते हैं कि भाई कितने न्यूरॉन्स हैं, कितना उसका वेट है, सेरेबलम का कितना पार्ट है और सेरेबलम का कितना कंट्रीब्यूशन है और उसमें कितने न्यूरॉन्स बेसिकली एग्जिस्ट करते हैं। तो जैसे सेरेबलम का मास जो है वो 154 ग्राम है, मतलब ये डेढ़ किलो है तो ये 150 ग्राम है, तो इसका दसवां भी हिस्सा नहीं है ये। तो न्यूरॉन्स और सेरेबलम न्यूरॉन्स कितने हैं, यहाँ 86 बिलियन है और ये आप 69 बिलियन। तो इस तरीके से आप एक कंपैरिजन देख सकते हैं कि 80% से ज़्यादा जो है यहाँ पे ये न्यूरॉन्स हैं। यहाँ कुछ रिसर्च पेपर हैं जो रिसर्च पेपर बता रहे हैं कि भाई मेमोरी जो है वो कैसे स्टोर होती है through the neurons, through magnetite and जो प्रायोन्स के रिएक्शंस हैं ब्रेन के अंदर। जैसे कि नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज होती हैं तो माइंड भी जो डाटा स्टोर करता है तो वो कैसे करता है और कहाँ करता है, इन सबको इस रिसर्च आर्टिकल में एक हाइपोथेसिस के द्वारा एक्सप्लेन किया गया है। राइट तो अब यहाँ अब हम जो सीरियस मुद्दा है और जिस क्वेश्चन को लेकर के ये सब चीज़ स्टडी किया गया, जो पहला अगर आप यहाँ इस वीडियो में यहाँ तक पहुँच चुके हैं तो थैंक यू रियली कि आपका पेशेंस कितना है कि जो आप उन सब चीज़ों को कनेक्ट कर पा रहे हैं या उसको चीज़ को सीखने की एंगल से अभी सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं। तो यहाँ कुछ पोस्चर हैं बॉडी के, वो अलाउड हैं टूवर्ड्स द north direction और कुछ नहीं है। जैसे सोने के लिए तो बिल्कुल एकदम मना कर दिया कि भाई नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ को सिर रख करके नहीं सोना है, लेकिन जैसे मेडिटेशन हो गया है, पूजा है और स्टडी करने का है, जो स्टूडेंट्स हैं अगर वो नॉर्थ साइड को फेस करके स्टडी करते हैं तो उनका उनकी जो मेमोरी है वो ज़्यादा मतलब उसको स्टोर कर पाएगी। और ऐसा ऐसे नहीं कि आप एक दिन करेंगे तो एक दिन में हो जाएगा, ये धीरे धीरे जब आप कंटिन्यूअस उस जगह पे रहेंगे तो ये तभी पॉसिबल है। और इसीलिए वास्तु का रोल आ जाता है कि वास्तु हम लोगों की कल्चर के अंदर फाइव एलिमेंट्स को तो कंसिडर करती है, लेकिन मैग्नेट को एकदम सीधे सीधे नहीं बोलती कि भाई मैग्नेट है, जबकि जो मैग्नेटिक इफेक्ट है वो बहुत ज़्यादा है। इसीलिए नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में बोलते हैं कि मंदिर है, तो जब नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में मंदिर हुआ तो फेस हम लोगों का किस डायरेक्शन में होगा, वो नॉर्थ डायरेक्शन को ही होगा, राइट। तो इस तरीके से हम लोगों की कल्चर के अंदर ये सब पॉइंट हैं और हम इन चीज़ों को एक्सेप्ट करते हैं साइंटिफिकली। इस तरीके से इस वीडियो के थ्रू मैं देख रहा हूँ और उसको जज कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्या मैग्नेटिक मोमेंट और क्या मैग्नेटाइट मटेरियल जो अभी माई ब्रेन के अंदर मिला है उसकी बात कर रहा हूँ। आप ऐसे ग्रेविटेशनल फोर्स और ये ब्रेन ब्लड के अंदर आयरन पार्टिकल हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ। मुझको अभी ये नहीं लगता है कि जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है वो उस सेंस में वहाँ पे इंटरेक्शन कर रहा है, जो कि कई चीज़ आ जाएंगी अगर मैं उसके बारे में अभी बात करने लगाऊँ लगूंगा। मैं किसी को गलत नहीं बोलता, लेकिन ये भी नहीं कह रहा हूँ कि भाई जो ये स्टडी है वो गलत होगी या जिसने इस बेस पे एक्सप्लेन किया वो गलत होगा। लेकिन अभी मेरे पास में पूरे साक्ष्य नहीं है कि मैं उस चीज़ को अभी एक प्रेजेंटेशन की फॉर्म में इस प्रेजेंटेशन के साथ में इंक्लूड कर पाऊँ। यस कि कभी अगर रहा तो मैं फिर ज़रूर उसको शेयर करूँगा। लेकिन यहाँ दो चीज़ मैं बता रहा हूँ कि जब आपको पूजा करनी है, जब आपको स्टडी करना है, तो आप अपना फेस जो है वो उत्तर दिशा की तरफ रखें, ऐसा हम लोगों की कल्चर में आ, लोग बोलते हैं। और वो जब बोलते हैं तो उसका डॉक्यूमेंट नहीं है कोई भी, लेकिन जब आप साइंटिफिक स्टडी के थ्रू देखते हैं तो उसका रीजन, क्योंकि मटेरियल है ब्रेन के अंदर, बॉडी के अंदर मटेरियल है और वो मटेरियल मैग्नेटाइज हुआ है, तो वहाँ वो चीज़ें साफ साफ नज़र आ रही हैं कि उनका कोई स्टडी इस टाइप की रही होगी जिसके थ्रू उन्होंने ऑब्जर्व किया होगा। आ, तो जो अभी प्रेजेंट में जो रिसर्च है उनके जो डॉक्यूमेंट हैं उन डॉक्यूमेंट के साथ में हम इस कंसेप्ट को कोरिलेट कर सकते हैं कि भाई इसलिए कहा होगा कि उत्तर दिशा की तरफ इसलिए नहीं सोना चाहिए, राइट। तो अब यहाँ वो सब पिक्चर को मैं कंबाइन कर देता हूँ कि आप चाहे जिस भी पोस्चर में सोएं, उत्तर दिशा की तरफ को सिर करके आपका जो सिर का ऊपरी हिस्सा है वो अर्थ के उत्तर दिशा को एक्सपोज करेगा और वो हिस्सा हम मान के चलते हैं कि वो हिस्सा है जहाँ पर कि हमारी pineal ग्लैंड है।
और ये pineal ग्लैंड जो है मैग्नेटो सेंसिटिव है, ये रिसर्च के थ्रू अभी इस्टेब्लिश हो चुका है। तो मैग्नेटो सेंसिटिव है, इसका मतलब है कि इसके अंदर भी मैग्नेटिक मटेरियल है। तो हम लोगों ने, मैंने आपके साथ में जैसे बताया था कि मैं ऐसा एज्यूम करके चल रहा हूँ, जैसा कि इस चित्र में बॉक्स में ये एरो बना करके दिखाए हैं। तो जब ये सिचुएशन आएगी तो जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है वो इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा, और जो परपेंडिकुलर हुआ तो उस टाइम पे सबसे ज़्यादा फोर्स लगेगा, जिसकी वजह से ओरिएंटेशन चेंज हो जाएगा, राइट। तो वहाँ उस केस में प्रॉब्लम ऐसी आएगी उस बॉडी के अंदर कि वो मेडिसिन्स के थ्रू क्योर नहीं हो सकती, और उसको बोलते हैं लाइलाज बीमारी, कि अगर लंबे टाइम तक ऐसा रहा और ऐसा हो गया तो उसको फिर आ, आ, क्योर नहीं किया जा सकता है। तो इसलिए अवॉइड करना चाहिए आ, इस डायरेक्शन को सोते टाइम। तो कितना साइज होगा उसका जो pineal ग्लैंड है, तो वो जो रिसर्च आर्टिकल है जिसके अंदर की ये सब स्टडी की गई थी, और ये टॉप व्यू है कि 15 मिलीमीटर टू 11 मिलीमीटर, मतलब और ये अप्रोक्सीमेटली 160 जो है स्क्वायर मिलीमीटर का एरिया है, मतलब 15 मिलीमीटर डेढ़ सेंटीमीटर की लंबाई है और एक सेंटीमीटर की चौड़ाई है। तो इतना बड़ा हिस्सा है, ये आयताकार हो गई है, और आयताकार होने की वजह से जब ये आप लेटते हैं उसकी तरफ को, उत्तर दिशा की तरफ को सिर करके, तो ये फ्लैट आपको दिखाई पड़ेगा एरिया। और जब ये एरिया एक्सपोज होगा तो ऑब्वियस है कि जिसके साथ में ये कनेक्ट है pineal ग्लैंड और इटसेल्फ की, वहाँ फिर ये न्यूरॉन को कैसे हैंडल करेगी, वो जो फंक्शनलिटी है न्यूरॉन्स की वो कैसे होगी, राइट। तो उसके बारे में विचार किया गया, पढ़ाई के लिए अच्छा बोला गया, क्योंकि इस टाइम जो pineal ग्लैंड के अंदर मैग्नेटिक डाइपोल्स हैं उनका जो मैग्नेटिक मोमेंट है और अर्थ का जो फील्ड है वो उनके बीच एंगल जो है वो जीरो है, राइट। लेकिन यहाँ एक पॉइंट और आ जाएगा जो इस स्टडी का अभी नेक्स्ट में कवर होगा कि आप जब बैठ गए हैं तो अभी तो ऊपर की तरफ से भी कुछ आ रहा होगा, तो ऊपर की तरफ से जो कॉस्मिक रेज आ रही हैं उनके अंदर जो रेज हैं उनका जो इम्पैक्ट है बॉडी के अंदर वो काफ़ी पुराने टाइम से समझा गया है, तभी बिकॉज ऑफ दैट कारण आ, उसकी वजह से हम लोग ये एस्ट्रोलॉजी के अंदर बोलते हैं कि आपको आ, ये ये मटेरियल यूज करना है या इस तरीके का जो है स्टोन डालना है, वो सारी चीज़ें हैं। तो उन चीज़ों को मैं यहाँ पे अभी इंक्लूड नहीं करूँगा, अदरवाइज तो वो डाइवर्ट हो सकता है आपका माइंड भी। लेकिन अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन आ रहा है और आपको लगता है कि ये इसके साथ कनेक्ट हो सकता है, आप उस क्वेश्चन को आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ईमेल करके पूछ सकते हैं, मैसेज करके आप मुझको पूछ सकते हैं, या लिख सकते हैं, या अपना लॉजिक बता सकते हैं कि भाई ये ठीक है और या गलत है। ऐसा ही एक जो डायरेक्शन है वो हम लोगों की कल्चर में कितना पुराना है, कितना नहीं है, और कितनी उसकी नॉलेज थी एस्ट्रोलॉजी की थी, और कितना ये सब कुछ रहा है। तो सभी को पता है कि जो महाभारत है वो आज से पाँच हज़ार साल पहले की बात है, और भीष्म पितामह जो कौरवों की साइड से जो युद्ध लड़ रहे थे तो यहाँ मैंने एक अपने आप से एक अप्रोक्सीमेशन लिया है और I am not sure क्योंकि uh, मैं उस टाइम पे नहीं था उस युद्ध के अंदर कि भाई वैसा होगा, लेकिन फिर भी एज्यूम कर सकते हैं कि भाई ऐसा रहा होगा, क्योंकि कुरुक्षेत्र जो है वो ये इस जगह है और इस साइड में ये चंडीगढ़ है जो कि नॉर्थ डायरेक्शन इंडिकेट करता है, और ये पानीपत है करनाल के इस, इस साइड में, और इसको ये टूवर्ड्स दी साउथ है। तो कुरुक्षेत्र का ये हिस्सा जो है वो साउथ है और ये हिस्सा जो है ये नॉर्थ है। तो मैं ये मान के चलता हूँ कि जो कौरव थे, उनकी कौरव की जो सेना थी कौरवों की, वो इस नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ थी, कुरुक्षेत्र के नॉर्थ की तरफ थी, क्योंकि गांधार भी ऊपर की साइड को पड़ता है और दूसरे जो राजा थे जिन्होंने कौरवों को सपोर्ट किया है वो सारे इसी डायरेक्शन में थे। तो मोस्ट प्रोबेबली जितने इकट्ठे हुए होंगे वो इसी डायरेक्शन में इकट्ठे हुए होंगे कुरुक्षेत्र के। और जो पांडव थे, पांडव साउथ डायरेक्शन में थे, तो इनका जो फेस रहेगा वो नॉर्थ की साइड को रहेगा और जो कौरव है उनका जो फेस रहेगा वो साउथ की तरफ को रहेगा। तो जो ये भीष्म पितामह थे, भीष्म पितामह शिखंडी जब इनके सामने आ जाते हैं और इनके साथ युद्ध करते हैं, तो शिखंडी पिछले जन्म में जो है अम्बा अम्बा के रूप में थे और भीष्म पितामह के साथ में उनका भीष्म पितामह उनको आ, किसी जो है एक आ, के स्वयंवर था, उस स्वयंवर से तीन अम्बा, अम्बा की दो बहन और अंबिका अम्बे, तो इनको लेकर के आए थे। तो अम्बा किसी से प्यार करती थी तो भीष्म पितामह उनको वापस छोड़ने भी गए, लेकिन उस राजा ने जो है उसको स्वीकार नहीं किया। तो अम्बा जो है बड़ी अपने आप को गिल्टी फील करती थी और इसने जो है एक प्रतिज्ञा की थी भीष्म पितामह को समाप्त करने की। तो शिखंडी जो है ये आए थे और इन्होंने इनके साथ में युद्ध किया था। इन, आ, आ, लेकिन अल्टीमेटली लग ऐसा रहा लग ऐसा रहा था कि शिखंडी युद्ध कर रहे हैं, लेकिन अर्जुन और श्री कृष्ण की जो प्लानिंग थी तो उसके अकॉर्डिंग अर्जुन ही वो सारे अब बाण फेंक रहे थे, बाण इनके ऊपर चला रहे थे, जिसके कारण ये नीचे गिर गए थे। और इस तरह से गिरे थे कि कोई भी शरीर का हिस्सा जो है वो ज़मीन को टच नहीं कर रहा था। तो फिर इनका सिर की तरफ नहीं अर्जुन ने तीर मारे थे, बाकी सभी कोई हिस्सा ऐसा नहीं बचा था जहाँ तीर ना लगे हों। और ये सैया जो थी इनकी वो तीरों की थी, मतलब जो बेड था वो एरोज़ का था। तो फिर भीष्म पितामह इनको बोलते हैं अर्जुन को कि अर्जुन आप मेरे लिए तकिए का इंतज़ाम कीजिए। और तब अर्जुन तीन तीर छोड़ते हैं उनके सिर के नीचे।
और उसको वो एज ए तकिया यूज करते हैं जो भीष्म पितामह हैं। तो इसी टाइम शाम के टाइम जब भीष्म पितामह देखते हैं कि सूरज जो है वो दक्षिणायन में है, तो वो बोलते हैं कि भाई मैं अभी प्राण नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि उनको अपने पिता की तरफ से, शांतनु जी की तरफ से जो है वर प्राप्त हुआ था। वो सत्यवती और जब शांतनु की मैरिज का जो था अरेंजमेंट था वो भीष्म पितामह ने कराया था, तो उस टाइम शांतनु ने जो है आशीर्वाद दिया था इनको कि आप, आपकी अपनी इच्छा मृत्यु होगी। तो यहाँ वो 58 डेज तक जो है उत्तरायण का वेट करते हैं कि सूरज जब उत्तरायण में होगा तब जो है वो अपने प्राणों को अपने शरीर से छोड़ देंगे। तो यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है वो ये है कि अगर भीष्म पितामह का सर जो है वो ईस्ट डायरेक्शन में ना होता तो उनको कैसे दिखाई पड़ता जो सूर्य जब अस्त हो रहा था कि वो दक्षिणायन में है। तो एक इस लॉजिक के बेस पे मुझको लगता है कि जब भीष्म पितामह गिरे तो उनका सिर जो था वो ईस्ट डायरेक्शन में था, और ईस्ट डायरेक्शन में जिनका सिर होता है वो योगी, तपस्वी, महात्मा लोग होते हैं। और डेड बॉडी को भी हम लोग बोलते हैं कि डेड बॉडी को इंडियन कल्चर में नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में रखते हैं। तो ये जीवित थे और बड़े साधु तपस्वी थे, अवतार भी ये किसी देवता के थे और परशुराम जी के शिष्य थे। तो इतने बड़े तपस्वी जो है जब ये अपनी सैया पर लेटे हुए थे तो इनका सिर जो है वो मोस्ट प्रोबेबली वो ईस्ट पूर्व की दिशा में रहा होगा। अब ये पिक्चर तो एक आर्टिस्ट द्वारा बनाई गई है, तो लेकिन ये संभव है कि इसी साइड से जब वाटर आएगा तो उसको ये पी सकते हैं। अब इस जल को भी ये माना गया है कि ये जल जो है ये इस गंगा जल के ही समान था, क्योंकि अगर मैं उस एंगल से भी देखता हूँ तो जो है गंगोत्री जो है वो इस साइड में ही पड़ती है, इनके राइट हैंड साइड में ही। तो इस साइड से इन्होंने जल प्राप्त किया और गंगा इनकी माँ का नाम था। तो उन एंगल को देखते हुए अब ये सारे जितने भी पॉइंट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, एक्चुअली मेरा केवल इतना ही पर्पज़ है कि आज से पाँच हज़ार साल पहले भी भारत देश के अंदर जो है दिशाओं का ज्ञान था और ये सोलर सिस्टम के अंदर ज्योतिषी जो है उसका ज्ञान था, तभी ये दक्षिणायन और उत्तरायण की बात की है। और सो जब ये गिरे तो उत्तर इनका सिर जो था वो उत्तर की तरफ नहीं हुआ, साउथ की तरफ नहीं हुआ, वेस्ट की तरफ नहीं हुआ, तो वो इस डायरेक्शन की तरफ ही बोला जाता है कि पूर्व दिशा की साइड में गिरे। तभी लॉजिकली भी ठीक है, तभी इन्होंने देखा होगा कि जब सूर्य छिपा है तो वो दक्षिणायन है। ये अगर दूसरी किसी भी दिशा में होते तो तब ये संभव नहीं था कि वो ये जान पाएँ और ये समझ पाएँ।
अब यहाँ जो इस पूरा का पूरा ये जो मैंने आपको बताया है, ये केवल एक ही क्वेश्चन को माइंड में रख करके बताया है कि हमारी जो संस्कृति है, संस्कृति में ये बोला गया है कि भाई उत्तर की तरफ को सिर रख कर नहीं सोना है। तो उसकी जो स्टडी है वो मैंने कुछ रिसर्च आर्टिकल्स हैं या कुछ फिजिक्स के कंसेप्ट थे उनको लेकर के की, और कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं और कुछ फिलोसफिकल आइडियाज़ हैं और स्पिरिचुअल थिंग्स थे, उन सबको कंबाइंड करके जो है ट्राई किया कि मैं आंसर को फाइंड आउट कर पाऊँ। और ये जो आंसर है इस वे में मैं आपके सामने रख रहा हूँ इन कंक्लूजन कि नॉर्थ डायरेक्शन जो है वो शुड बी अवॉइडेड साइंटिफिकली। और uh, यहाँ जो चार स्टेप है वो किस तरीके से मैंने किए। पहले फोकस किया मैग्नेटिक फील्ड पे, वो चाहे बॉडी के अंदर है इन टर्म्स ये ब्रेन के अंदर, और दूसरा जो पृथ्वी का मैग्नेटिक फील्ड है उनकी इंटरेक्शन के थ्रू, जहाँ मैंने कुछ फिजिक्स यूज की, कुछ रिसर्च आर्टिकल, कुछ हिस्टोरिकल और कुछ फिलोसफिकल स्पिरिचुअल कंसेप्ट यूज किए, फिजिक्स को अप्लाई किया, कुछ एज्यूम किया और उन एजम्पशंस के बाद में ये फाइंड आउट किया कि जो ब्रेन के अंदर मैग्नेटिक मोमेंट हैं, डाइपोल्स हैं, जब वो चेंज होंगे तो न्यूरॉन के सिग्नल्स जो हैं वो डिस्टॉर्ट होंगे and because of that body के अंदर कोई डिसीज़ आ सकती है, ब्रेन के अंदर कोई डिसीज़ आ सकती है, थॉट प्रोसेस चेंज हो सकता है, तो और वो जो है उसके कोई सिम्टम्स नहीं होंगे मेडिकल साइंसेस के अंदर, और आ, वो जो है एक ऐसा हो सकता है कि वो लाइलाज बीमारी रहे। तो आपको उस टाइम पे ध्यान करना है कि आपका कोई बॉडी का जो पोस्चर है सोते समय इस डायरेक्शन में तो नहीं है। तो यहाँ पर केवल मैं इतनी सी बात कहूँगा और बाद में एट लास्ट कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। अगर आपने ये इस क्वेश्चन का आंसर फाइंड आउट कर लिया है तो इसकी इम्पोर्टेंस इतना है कि हम लोगों को अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का और बॉडी के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके इम्पोर्टेंस के बारे में भी पता लगा। दूसरा ये कि जैसे दूसरी फिजिकल डिवाइस हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेज हैं, वो डाटा स्टोरेज करते हैं, वैसे माइंड भी डाटा को स्टोरेज करता है in terms of the magnetic field, जो कि एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व भी किए हुए हैं। महत्व क्या है इस बात का, सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए, जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है उसकी रेंज, जो एक्सेप्टेबल रेंज है वो 20 टू 60 माइक्रो टेस्ला है, और इसमें से जो बेस्ट समझा गया है एक्सपेरिमेंटली कुछ रिसर्च आर्टिकल्स में भी, वो 45 माइक्रो टेस्ला यूज की गई है। अगर आप कभी इसको मेजर करते हैं magnetic flux of the earth को, तो आप देखेंगे कि 40, 50 इस रेंज के बीच में आप इसको फाइंड आउट करेंगे।
तो ये ही बेस्ट सुटेबल माइक फील्ड की फ्लक्स है जो कि बॉडी के लिए सुटेबल है। इससे कम ज़्यादा पर आ, कुछ फिजिकल जो है अफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ बस कंक्लूजन में अब मैं ये कहूँगा कि सोते समय जो है वो नॉर्थ डायरेक्शन को अवॉइड करना चाहिए। तो thank you for your time and to understand all these facts, और जैसा भी आपने मुझको टाइम दिया और मैंने अपनी तरफ से कुछ साक्ष्य आपके साथ में शेयर किए, तो आई होप कि आप जो है उस चीज़ को समझ पाए होंगे जिस पर्पस से मैंने आप लोगों के साथ में इस वीडियो को शेयर किया है और आ, वो आंसर जो है फाइंड आउट किया है जिसको हम लोग किंवदंती बोलते हैं कि भाई इसके बैकग्राउंड में क्या लॉजिक है, किस तरीके से इसको रखा गया है। तो ये मेरा प्रयास है और इस प्रयास में अगर आपको लगता है और आप यहाँ तक पहुँच पाए हैं इस वीडियो में और कि मेरा जो एफर्ट है वो ठीक है और लॉजिकल है, साइंटिफिकली है, ठीक है, तो एक लाइक का और एक शेयर आप ज़रूर कर सकते हैं कि जो भी दूसरे लोग हैं आ, वो इस बात को समझें कि ब्रेन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड है, उसकी वजह से ऐसा हो रहा है। और किसी दूसरे और ऐसे विचार हो सकते हैं, जैसे कि बहुत सारी वीडियोस हैं, अलग-अलग वीडियोस अलग-अलग ढंग से अपनी बात रखते हैं, क्योंकि हर आदमी का सोचने का तरीका अलग है। आ, मेरा अलग है, आपका अलग होगा, किसी दूसरे तीसरे का अलग है, लेकिन कौन सा ऐसा जो विचार है जिसके द्वारा किसी भी आइडिया को, किसी भी क्वेश्चन को सोल्व किया जा सकता है, वो इम्पोर्टेंट है। तो कुछ लोग ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करते हैं तो मैं उसको भी अवॉइड नहीं करता। कुछ लोग आयरन पार्टिकल की ब्लड के अंदर बात करते हैं तो मैं उसको भी अवॉइड नहीं करता हूँ, तो मैं उसका भी रेस्पेक्ट करता हूँ। लेकिन मुझको ये ठीक जो लॉजिकली लगा कि ये एक्सपेरिमेंटली जो है या साइंटिफिकली मैं किसी बात को आपके साथ कैसे शेयर कर पाऊँ और कि मैं भी सेटिस्फाई हो जाऊँ अपने आंसर से और आपको भी ऐसा लगे कि जो ये स्टडी थी वो रीजनेबल है और इसके फेवर में है और ये लॉजिकली ज़्यादा बेस्ट है as compare to the other जो हाइपोथेसिस हैं और अदर पॉइंट्स। मैं किसी को गलत नहीं कहूँगा क्योंकि सबके अपने एफर्ट्स हैं। So thank you for your time, और आपने इतना टाइम दिया, आ, उस चीज़ को समझने की कोशिश की। तो ये आ, आप जैसा ठीक समझें लाइक कर सकते हैं, आपका कोई क्वेश्चन है वो क्वेश्चन पूछ सकते हैं रिलेटेड टू इट, या कोई ऐसा आपको सिम्टम्स दिखाई पड़ा हो कि आप ऐसा सो रहे हैं, क्योंकि वास्तु के अंदर इसका काफ़ी रोल है जो नहीं बताया गया है। तो Thank you. मैं तो अभी इतना ही बोल पाऊँगा और आपके टाइम के लिए उससे भी ज़्यादा, क्योंकि आपका टाइम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो मैंने मुझको लगता है फोर्टी फाइव मिनट से भी ज़्यादा ले लिया है। अगर आप अभी तक साथ में हैं तो thank you once again and keep in touch, right? So bye and take care.